नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में और मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। लोकसभा में विपक्ष के नेता और congress सांसद राहुल गांधी ने लोकसभा चुनाव 2024 की शुचिता पर सवाल उठाए हैं। गांधी ने अमेरिका में कार्यक्रम के दौरान कहा कि मैं इसे स्वतंत्र चुनाव के रूप में नहीं देखता, मैं इसे नियंत्रित चुनाव के रूप में देखता हूं। दरअसल राहुल गांधी ने ये बात उस वक्त कही जब वो Washington डीसी की George town University में छात्रों से मुखातिब हो रहे थे। राहुल ने यह भी कहा कि वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से नफरत नहीं करते। उन्होंने कहा कि कभी-कभी उन्हें मोदी से सहानुभूति होती है। ऐसे में एक बार फिर राहुल का मोदी प्रेम उमड़ आया है। साथ ही राहुल ने लोकसभा चुनाव को लेकर जो आरोप लगाए हैं उनमें कितनी सच्चाई है वो भी आइए जानते हैं। congress सांसद और सदन में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी इन दिनों अमेरिका दौरे पर हैं, जहां उन्होंने Virginia के हंडन में इंडियन ओवरसीज congress से जुड़े लोगों को संबोधित किया। साथ ही George town University में छात्रों से बातचीत की। वहीं इस दौरान राहुल गांधी ने कहा, चुनावों के बाद पीएम मोदी की डराने की रणनीति तुरंत गायब हो गई है। congress नेता राहुल गांधी ने अमेरिका दौरे के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधते हुए कहा कि पीएम मोदी की डराने की रणनीति केवल चुनावों तक सीमित थी, चुनाव खत्म होते ही वह भी गायब हो गई। राहुल ने कहा कि मुझे नहीं लगता कि निष्पक्ष चुनाव में भाजपा 246 के करीब थी। उनके पास बहुत बड़ा वित्तीय लाभ था। उन्होंने हमारे बैंक खाते बंद कर दिए थे। चुनाव आयोग वही कर रहा था जो वे चाहते थे। पूरा अभियान इस तरह से बनाया गया था कि नरेंद्र मोदी देश भर में अपना काम करें। जिन राज्यों में वे कमजोर थे उन्हें उन राज्यों से अलग तरीके से डिजाइन किया गया था जहां वे मजबूत थे। राहुल ने Washington में कहा, मैं नरेंद्र मोदी से नफरत नहीं करता, मैं उनके दृष्टिकोण से सहमत नहीं हूं, लेकिन मैं उनसे नफरत भी नहीं करता। कई क्षणों में मैं उनके प्रति सहानुभूति रखता हूं। उन्होंने कहा कि हमें विश्वास है कि हम BJP के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे और जीतेंगे। अगले दो या तीन महीनों में हम ये चुनाव जीत लेंगे। जाहिर है राहुल गांधी इन दिनों अपने अमेरिकी दौरे पर हैं, जहां उनका एक अलग ही अंदाज देखने को मिल रहा है। यूनिवर्सिटी में छात्रों से मुलाकात के दौरान राहुल घुटनों पर बैठकर फोटो खिंचवाते भी नजर आए। वहीं राहुल की इस अमेरिकी यात्रा के पीछे वजह क्या है, इसका खुलासा अभी नहीं हुआ है, लेकिन ये तो साफ है कि विदेश में भी राहुल मोदी को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे हैं। खैर, इस खास खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए CNEWS Bharat.